हेलो एवरीवन, मैं इस वीडियो में UP Police Exam 2023-24 में जो वैकेंसी आई है उसके लिए Previous Year Paper से gk gs के 25 क्वेश्चन डिस्कस करने वाला हूं। सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं तो वीडियो को पूरा देखिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। ये सातवां प्रैक्टिस सेट है, तो आप प्रत्येक क्वेश्चन का आंसर देते जाएंगे जो आपको स्क्रीन पर दिखाई देगा। आप 25 में से कितने क्वेश्चन का आंसर सही कर पाते हैं आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहले क्वेश्चन का आंसर बताइए, मलेरिया में कौन सा अंग प्रभावित होता है? बताओ मलेरिया में कौन सा अंग प्रभावित होता है? करेक्ट आंसर बताएं सभी। तो आपको पता होना चाहिए गुर्दा किससे प्रभावित होता है। तो गुर्दा होता है जैसे कि स्टोन, उसमें पथरी बन जाती है तो गुर्दा उससे इफेक्ट होता है। और यहाँ पर फेफड़े किससे प्रभावित होते हैं? निमोनिया से। आंत किससे प्रभावित होती है? टाइफाइड से। तो बचा कौन सा ऑप्शन? प्लीहा। प्लीहा प्रभावित होता है आपका मलेरिया से। तो राइट आंसर है इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन। डी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर बताएंगे। दूसरा क्वेश्चन है, जोग या गरसोप्पा जलप्रपात किस नदी पर है? बताओ किस नदी पर है? तो इसका करेक्ट आंसर करेंगे सभी शरावती नदी पर, जो कि कहाँ पर है? कर्नाटक राज्य में। कर्नाटक राज्य में है शरावती नदी। तो इसका राइट आंसर है बी ऑप्शन। अच्छा, आपको यहीं पूछूं मैं ठोसेघर वाटरफॉल कहाँ पर है? तो वो आपका कहाँ पर है? महाराष्ट्र में। तो इनको भी ध्यान रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर करेंगे। तीसरा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा आमतौर पर कंप्यूटर का एक पेरिफेरल नहीं माना जाता है? पेरिफेरल का मतलब है कि जो डिवाइस जो कंप्यूटर के साथ कनेक्ट किए जाते हैं उन्हें हम पेरिफेरल के नाम से जानते हैं। जैसे कि माउस को कनेक्ट करते हैं कंप्यूटर से, प्रिंटर को कनेक्ट करते हैं, कीबोर्ड को कनेक्ट करते हैं। लेकिन इसमें से एक ही ऑप्शन बचता है, हार्ड ड्राइव। हार्ड ड्राइव हम कंप्यूटर के साथ कनेक्ट नहीं करते, बल्कि ये कंप्यूटर में ऑलरेडी कनेक्ट रहती है। तो इसे ध्यान रखेंगे, डी ऑप्शन इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर बताएंगे। चौथा क्वेश्चन है, विश्व विरासत हेरिटेज दिवस कब मनाया जाता है? बताओ कब मनाते हैं? तो इसका करेक्ट आंसर करेंगे सभी 18 अप्रैल को, जो कि आपका सी ऑप्शन में करेक्ट आंसर दे रखा है। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर बताएंगे सभी। पांचवा क्वेश्चन है, इम्पो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। ये परीक्षा की दृष्टि से इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा। सूचना का अधिकार आरटीआई राइट टू एक्ट अधिनियम किस वर्ष लागू हुआ था? बताओ किस वर्ष लागू हुआ था आरटीआई? तो ये हुआ था 2005 में। ये बहुत बार परीक्षाओं में आया है क्वेश्चन, ध्यान रखेंगे इसे। तो बी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर बताएंगे। छठवां क्वेश्चन है, छठवें क्वेश्चन का आंसर बताओ, इनमें से इनमें से वसा में कौन विलय नहीं होता है? तो मतलब कौन सा विटामिन, इसमें से वसा में कौन सा विटामिन विलय नहीं होता है? करेक्ट आंसर आपको बताना है। तो देखो आपको दोनों के बारे में बताऊंगा, जो मतलब वाटर में विलय हैं और वसा में विलय हैं। तो कौन कौन से विटामिन हैं जो वसा में विलय हैं? तो देखो के, ए और ई, ये तीनों विटामिन वसा में विलय हैं। तो बचा कौन सा ऑप्शन? Vitamin B. ये विटामिन बी जल में विलय है, तो इसे ध्यान रखेंगे। बी और सी ये दोनों विटामिन जल में विलय हैं, जबकि वसा में ए, डी, के और ई ये चारों विटामिन वसा में विलय हैं। तो इनके बारे में आपको सभी को पता होना चाहिए। अच्छा, विटामिन ए को क्या कहते हैं? रेटिनॉल। और विटामिन बी को थाइमिन, और विटामिन ई को क्या कहते हैं? आप सभी कमेंट में ज़रूर बताएंगे। अगले क्वेश्चन का आंसर बताएंगे। सातवां क्वेश्चन है, कैंसर के उपचार के लिए प्रयुक्त रेडियो आइसोटोप है। बताओ कौन सा आइसोटोप का यूज किया जाता है कैंसर के उपचार के लिए? करेक्ट आंसर बताएं सभी। तो इसका राइट आंसर है कोबाल्ट सिक्सटी, कोबाल्ट साठ का यूज करते हैं। तो सी ऑप्शन इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर बताएं। आठवां क्वेश्चन है, कीमोथेरेपी, कीमोथेरेपी पद्धति से किस का उपचार किया जाता है? बताओ कीमोथेरेपी पद्धति से किसका उपचार किया जाता है? तो इसका राइट आंसर है कैंसर का। तो सी ऑप्शन इसका राइट आंसर है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अच्छा, आपको पता होना चाहिए गुर्दे की खराबी होती है तो उसके लिए क्या किया जाता है? तो उसके लिए किया जाता है डायलिसिस। तो ये सभी को पता होना चाहिए, डायलिसिस किया जाता है। और ईसीजी किसके लिए किया जाता है? हृदय रोग के लिए ईसीजी किया जाता है, हृदय रोग के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर बताएंगे। नौवां क्वेश्चन है, जल में पाए जाने वाले इनमें से कौन से प्रदूषकों से मिनीमाता रोग होता है? बताओ मिनीमाता रोग किस प्रदूषक के कारण होता है? तो ये होता है मिथाइल मरकरी के कारण। तो करेक्ट आंसर है इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन, बी ऑप्शन इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर करना है आपको। दसवां क्वेश्चन है, चेचक स्मॉल पॉक्स होने का कारण क्या है? तो स्मॉल पॉक्स होने का कारण क्या है? सभी राइट आंसर करें। तो इसका कारण है वेरिओला वायरस। वेरिओला वायरस है क्या वेरिसेला वायरस है? आप कमेंट में ज़रूर बताएंगे। तो इसका राइट आंसर देखो यहाँ पर वायरस होना चाहिए, ये बाई मिस्टेक वायरस लिख गया है, वेरिसेला वायरस होता है। तो सी ऑप्शन इसका राइट आंसर है। ग्यारहवां क्वेश्चन है, गाय के दूध का रंग किसकी मौजूदगी के कारण थोड़ा पीला होता है? मतलब किसकी मौजूदगी के कारण होता है वो पीला? तो इसका राइट आंसर करना है आप सभी को कैरोटीन के कारण। तो राइट आंसर है इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन।
नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर करना है, बारहवां क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के डैश के अधिवेशन में सूरत विभाजन हुआ था। तो बताओ किस वर्ष हुआ था सूरज सूरत विभाजन? तो इसका राइट आंसर है नाइनटीन जीरो सेवन में, 1907 में। तो सेकंड ऑप्शन इसका राइट आंसर है। 1905 में क्या हुआ था? बंगाल विभाजन। तो ये सभी को आपको पता होना चाहिए। थर्टीन क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा जंतु अपनी त्वचा द्वारा श्वसन करता है? कौन सा जंतु है इनमें से जो अपनी त्वचा के द्वारा श्वसन करता है? तो वो है आपका राइट आंसर है मेढक। मेढक इसका करेक्ट आंसर है, जो कि आप ज़मीन में भी रहकर ये श्वसन करती है। तो फोर्थ ऑप्शन इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर बताएंगे। चौदहवां क्वेश्चन है, करेक्ट आंसर बताएं सभी। गवर्नर जनरल लॉर्ड डलहौजी ने ब्रिटिश साम्राज्य के विस्तार से संबंधित निम्नलिखित में से कौन सी नीति पेश की थी? तो लॉर्ड डलहौजी ने कौन सी नीति पेश की थी? तो इसका राइट आंसर है व्यपगत का सिद्धांत, हड़प नीति। फोर्थ ऑप्शन इसका राइट आंसर है, ये आपको पता होना चाहिए। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार परीक्षा में पूछा गया है। जो स्टूडेंट तैयारी कर रहे हैं उनको पता है कि कौन सा क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, कौन सा इंपॉर्टेंट नहीं है, तो आपको उसी हिसाब से आपको तैयारी करके चलना है। पंद्रहवां क्वेश्चन है, भारत के पंजाब से निक भारत के पंजाब से निकलने वाली पांच नदियां पाकिस्तान में मिथाल मिथन मिथानकोट में डैश नदी में मिल जाती हैं। तो मिथानकोट में किस नदी में मिलती हैं पांच नदियां जो पंजाब से निकलती हैं? तो ये आपको इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, कौन सी नदियां है जिसमें मिलती हैं? वह है सिंधु नदी। देखो क्योंकि सिंधु नदी इधर बहती है पश्चिम साइड में, जबकि देखो ब्रह्मपुत्र नदी, गंगा नदी, यमुना नदी, ये सभी कहाँ जाके गिरती हैं? बंगाल की खाड़ी में। तो ये सभी को पता होना चाहिए। आप इसे इजीली राइट आंसर कर सकते थे, सिंधु नदी। सोलहवां क्वेश्चन है, राइट आंसर करें। संवाद कौमुदी नामक अखबार की स्थापना निम्नलिखित में से किसने की? तो बताओ किसने की थी इसकी स्थापना? तो राइट आंसर है इसका राजा राम मोहन राय ने। तो तीसरा ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर है। सत्रहवां क्वेश्चन है, डैश को विटीकल्चर के रूप में जाना जाता है। तो विटीकल्चर के रूप में किसको जानते हैं? अंगूर की खेती को जानते हैं। तो राइट आंसर है इस क्वेश्चन का फोर्थ को, फोर्थ ऑप्शन इसका राइट आंसर है। अच्छा, आलवेरी कल्चर में किसका अध्ययन होता है? सब्जियां या फूल पौधे उगाना। तो पहला ऑप्शन उसे भी ध्यान रखेंगे। सेरीकल्चर में किसका अध्ययन किया जाता है? रेशम कीट का पालन करने वाले को। आज आपको बताना मछली प्रजनन को क्या कहते हैं? तो मछली प्रजनन को क्या कहते हैं? पिसीकल्चर।
अठारहवें क्वेश्चन का आंसर बताएंगे। निम्नलिखित में से कौन सा वह साधारण उपकरण है जिसका उपयोग विद्युत सर्किट को वियोजित करने या इसे पूर्ण करने के लिए किया जाता है? तो बताओ कौन सा है उपकरण है वो? तो इसका राइट आंसर है स्विच। स्विच का यूज करते हैं, सभी को पता है। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर करेंगे। उन्नीसवां क्वेश्चन है, मराठों और अफगानिस्तान के शासक अहमद शाह दुर्रानी के बीच पानीपत की तीसरी लड़ाई किस वर्ष हुई थी? तो मैं आपको तीनों के बारे में बता देता हूँ, तीनों की क्या वर्ष थी। तो देखो, पहली हुई थी 1526 में बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच, जिसमें बाबर की जीत हुई थी। उसके बाद 1556 में हुई थी, 1556 में हुई थी। ये किस किस के बीच हुई थी सभी कमेंट में लिखें। और एक हुई थी 1761 में, जो कि आपका तीसरा ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर है, जो कि मराठों और यहाँ पे अहमद शाह दुर्रानी के बीच हुई थी। तो ये आप सभी को पता होना चाहिए। बीच में क्वेश्चन का आंसर बताएं। राजा टोडरमल निम्नलिखित में से किस मुगल सम्राट के शासनकाल के दौरान राजस्व मंत्री थे? तो बताओ किसके शासनकाल के दौरान थे ये? तो ये थे अकबर के शासनकाल के दौरान। तो फोर्थ ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर है, ध्यान रखेंगे सभी। इक्कीसवें क्वेश्चन का आंसर करें। निम्नलिखित में से कौन सा भूटान का सबसे ऊंचा पर्वत है? तो भूटान का सबसे ऊंचा पर्वत बताना है आपको। देखो ये ज़रूरी नहीं है कि आपका इंडिया का ही पूछा जाए कि इंडिया का कौन सा ऊंचा है पर्वत है, आपको पड़ोसी देश का भी पर्वत ऊंचा पूछा जा सकता है या नदियां पूछी जा सकती हैं। तो आपको साथ ही साथ पड़ोसी देशों के बारे में भी पढ़ना है। तो इसमें देखो राइट आंसर है गंगखर पुनसुम। तो तीसरा ऑप्शन इसका राइट आंसर है, ये भूटान का सबसे ऊंचा पर्वत है। अगले क्वेश्चन का आंसर करेंगे। बाईसवां क्वेश्चन है, पिछोला झील निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? बताओ पिछोला झील किस राज्य में स्थित है? तो यह है राजस्थान राज्य में। तो फोर्थ ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर है। राजसमंद झील भी राजस्थान में, उसे भी ध्यान रखना। मणिपुर में कौन सी झील है? लोकटक झील। मणिपुर में लोकटक झील है। अच्छा, लोनार झील कहाँ पर है? तो लोनार झील है महाराष्ट्र में, तो वो भी आपको पता होना चाहिए क्योंकि पूछी जाती है। तेईसवें क्वेश्चन का आंसर करें सभी। डैश मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी है। बताओ कौन सी मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी है इनमें से? तो किस अंग में है मतलब वो? तो वो है कान की हड्डी, और जो कि स्टेपीज होती है उसका नाम कान की हड्डी सबसे छोटी है। अच्छा, कलाई की हड्डी को क्या कहते हैं जो हाथ में होती है? ह्यूमस कहते हैं उसे, जो कि कोहनी से ऊपर होती है ह्यूमस, उसे ध्यान रखेंगे आप। अच्छा, कौन सी हड्डी जो मानव शरीर में सबसे लंबी है? वो है फीमर, जिसे जांघ की हड्डी कहते हैं।
अगले क्वेश्चन का आंसर करें, चौबीसवां क्वेश्चन है, लावड़ी कौन से राज्य का लोक नृत्य है? तो लावड़ी कौन से राज्य का है? यह है आपका महाराष्ट्र का, महाराष्ट्र का है लावड़ी। तो सेकंड ऑप्शन इसका राइट आंसर है। अच्छा, डांडिया किस राज्य का लोक नृत्य लोक नृत्य है? तो डांडिया या रास, तो यह है आपका गुजरात का, डांडिया रास गुजरात का है, ध्यान रखेंगे सभी। कालबेलिया कहाँ का है? राजस्थान का। संविधान के किस अनुच्छेद में कहा गया है कि किसी भी व्यक्ति को उसे उसके प्राण या देह की स्वतंत्रता से विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया के अनुसार ही वंचित किया जाएगा, अन्यथा नहीं? बताओ कौन सा आर्टिकल है जिसमें कहा गया है ऐसा? तो आर्टिकल है 21। तो पहला ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सभी को पता होगा। छब्बीसवां क्वेश्चन है जो आपके लिए आपको जवाब देना है और ये आप सभी जान रहे हैं किसका क्वेश्चन है, हिंदी का। हिंदी सब्जेक्ट आपके एग्जाम में पूछा जाएगा और मैं आने वाली वीडियो आपको हिंदी सब्जेक्ट से कराने वाला हूँ, तो आप कंटिन्यू जुड़े रहिएगा चैनल से, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अब आपको इसका राइट आंसर करना है, चक्षु किसका पर्यायवाची है? तो चक्षु किसका पर्यायवाची है? तो यह है आप सभी को पता होना चाहिए, आँख का। आँख का पर्यायवाची चक्षु। चक्षु, द्रग, लोचन, ये सभी आँख के पर्यायवाची, नयन, ये सभी आँख के पर्यायवाची हैं। अच्छा, आपको इन तीनों के पर्यायवाची आपको कमेंट में लिखने हैं, अगर आपकी तैयारी अच्छी है तो ज़रूर लिखेंगे। सभी ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। और आपने, मैं आपको बता दूं, मैंने एक ही प्लेलिस्ट में सभी वीडियो को जोड़ दिया है, तो आप सभी एग्जाम से पहले सभी वीडियो को एक बार ज़रूर देख लें। मात्र दस दस मिनट की वीडियो है, आपको पच्चीस पच्चीस क्वेश्चन मिल रहे हैं, लगभग ढाई सौ क्वेश्चन हो गए। आप ज़रूर देखें एक, एक बार। चलिए वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। Thanks for watching my video.